राम राम भाई सारिया ने, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। वह बीसीसीआई वालों क्या वार्म अप कराया? खिलाड़ी तो खाली होटल से मैदान पर आए और मैदान से वापस होटल पर चले गए। ना तो इंग्लैंड के खिलाफ गुवाहाटी में मैच हुआ और ना ही तिरुवनंतपुरम में नीदरलैंड के साथ हुआ। और हम बिना प्रैक्टिस और वार्म अप मैच के 8 अक्टूबर को सीधा ऑस्ट्रेलिया से भिड़ेंगे, जिन्होंने कल पाकिस्तान को हराकर वार्म अप में जीता है। ऑस्ट्रेलिया के अलावा अफगानिस्तान ने भी श्रीलंका को हराया। अब सारी टीमें वहीं पहुंच जाएगी जहां उनका पहला मैच है। आज हम आपको बताने वाले हैं इस टूर्नामेंट के सबसे सफल गेंदबाज कौन हो सकता है। सबसे पहला नाम कुलदीप यादव। कुलदीप यादव 2.0 अपनी अलग पहचान बना ली है। इस साल वर्ल्ड कप में जितने भी टीमें हैं उनका कोई भी गेंदबाज उतने विकेट नहीं ले पाया जितने कुलदीप यादव ने लिया है। गेंदबाज नंबर दो है शाहीन अफरीदी। बड़ा खिलाड़ी वही होता है जो अपनी टीम को बड़े मैच जीताए। अफरीदी बड़े खिलाड़ी है और इस साल वह Highest wicket taker भी बन सकते हैं क्योंकि वह पावर प्ले और डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं, जहां सबसे ज्यादा विकेट मिलने के चांसेस रहते हैं। गेंदबाज नंबर थ्री ऑन ऑस्ट्रेलिया के मिचेल स्टार्क। बाएं हाथ का एक ऐसा तेज गेंदबाज जिसको देखकर ही खौफ आता है। 2015 का वर्ल्ड कप हो या 2019 का, इन दोनों में Mitchell Starc highest wicket taker बने हैं। इस साल वह वार्म अप मैच में नीदरलैंड के खिलाफ हैट्रिक ले चुके हैं। गेंदबाज नंबर फोर न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट, एक और बाएं हाथ का तेज गेंदबाज। 2015 में मिचेल स्टार्क के साथ उन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिए थे। 2019 में सेकंड Highest wicket taker रहे थे। गेंदबाज नंबर फाइव है इंडिया के मोहम्मद सिराज। सिराज इस पूरे वर्ल्ड कप में team india के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और यह बात उन्होंने एशिया कप में बता दी थी। वह गेंद को दोनों तरफ से स्विंग कराने की क्षमता रखते हैं और जिस दिन उनका दिन हुआ उसे दिन सामने वाली टीम 50 पर भी ओनल आउट हो सकती है। यह हमने एशिया कप फाइनल में भी देखा था। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।